अगर सफर है लंबा और सिलेक्शन है आपकी मंजिल, तो हो जाइए तैयार और पकड़ लीजिए अपने एग्जाम प्रिपरेशन की रेल, क्योंकि टेस्टबुक लेकर आया है शुभारंभ सेल। जी हां, इस 26, 27 और 28 फरवरी को टेस्टबुक आपके लेकर आया है सभी टेस्टबुक सुपर कोचिंग पर अप टू 90% ऑफ एंड 50% की एक्स्ट्रा वैलिडिटी। तो अगर आप SSC, banking, KVS, UGC NET, LIC, AJEE, GATE, state PSC, UPSC, defence जैसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो इस मौके को हाथ से नहीं जाने दीजिए। अभी जाइए, इस ऑफर का लाभ उठाइए, only on Testbook super coaching.
Hey hello everyone, welcome back. नमस्कार, सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सारे लोग? आशा करते हैं सब अच्छे होंगे। वो जल्दी से कंफर्मेशन दे दीजिएगा कि सभी को ऑडियो वीडियो प्रॉपर तरीके से लाइव जा रही है नहीं। I hope आप लोग को आवाज़ जो है वो अच्छी तरीके से जारी होगी। एक बार बस कंफर्मेशन दे दो ताकि मुझे जो है ये शांति और आराम जो है ये मिल जाए कि अच्छा। ओके, जल्दी से एक बार सारे लोग कंफर्मेशन दे दीजिएगा फटाफट तरीके से। Okay, so we are live now. Okay Mishra ji, चलिए आ जाइए सारे लोग सेशन में जल्दी जल्दी। Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. उससे पहले देख लीजिएगा आप लोग की अभी की क्लास जो है ये बेसिकली आपके एमटीएस फोकस्ड है, ये आपका टेलीग्राम का चैनल है। और आज जो है ये आपका आखिरी दिन है जिस दिन आपका ये सेल आपको दिख रहा है, यानी कि मैम कल से ये सेल जो है ये आपका कल से क्या हो जाएगा, कल ख़त्म हो जाएगा। तो इसमें जितने भी आपके एसएससी के एग्जाम हैं, अगर मैं आपको बताऊं पर्टिकुलरली अगर मैं बोलूँ तो ये एक महापैक के तरीके से आपका काम कर रहा है। जैसे आपके सीजीएल एग्जामिनेशन हो गए, बाकी सारे एग्जामिनेशन हो गए, वो सारे के सारे। अगर आप कहते हो कि मैम अपने को सिर्फ एमटीएस का बैच लेना है, सपोज ऐसा होता है ना कि मैम अपने को पूरी एसएससी तैयारी नहीं करनी है, लेकिन ये थोड़ा सा ये होता है कि अगर आप किसी चीज़ का फॉर्म भर रहे हो तो क्या बोलते हैं घर पे कि अगर तुम एक एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसके जैसे जितने सारे एग्जाम्स हैं, जैसे हिस्ट्री में कैसा होता है समकालीन कौन था उसके, तो यानी उस टाइम पीरियड पर जितने सारे एग्जाम्स आने वाले हैं आप सबका फॉर्म भरते हो, जब तैयारी जब कर ही रहे हैं तो फिर तो अगर आप सिर्फ एसएससी की सिर्फ एमटीएस की बात करोगे तो टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ में, टू सिक्सटी नाइन रुपीज़ में आपको पूरा का पूरा बैच जो है ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप महापैक लेते हो it will cost around six forty nine rupees, जिसमें आपको कोड क्या लगाना है, दिव्या। ओके चलो तो बढ़े फिर आगे की तरफ। I guess आप लोग को सेशन जो है प्रॉपर तरीके से अभी एकदम क्लियर दिख रहा होगा, है ना। ओके आगे बढ़ जाते हैं, आइए आज के पहले सवाल की तरफ। पहला सवाल जो है हमारा ये क्या कह रहा है, पहले इसको देख लेते हैं। ये बोल रहा है कि who of the following gave the proposal of forming the constituent assembly. ध्यान से समझिएगा और ध्यान से बताइएगा इसके बारे में। प्रपोजल सबसे पहली बार किसने दिया था संवैधानिक सभा फॉर्म करने के लिए? खुश रहिए, आबाद रहिए। सही है, सही है, सही है, सही है। Cabinet mission, cabinet mission, cabinet mission, मतलब किसने बोला था कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली बनाने के बारे में? अब समझो इस पूरी की पूरी कहानी को, किसकी वजह से आप जो देख रहे हो कि आपकी संवैधानिक सभा बैठती है वो कौन थी? That was ma'am cabinet mission plan, जो कि मैम 1946 को आई थी, है ना, जिसमें आपके तीन मेंबर थे। कौन कौन थे मैम इसमें? टोटल आपको कितने मेंबर्स मिलते हैं इसमें? आपको टोटल तीन मेंबर्स मिलते हैं, Alexander, Stafford Cripps, Pethick Lawrence, ये सारे के सारे मिला के आपको तीन मेंबर जो हैं इस वाली कमेटी में आपके थे। इसकी अगर मैम कहानी की अगर शुरुआत की अगर बात की जाए कि इसकी कहानी की शुरुआत तो हुई कब से थी, तो उसके लिए थोड़ा सा अपने को बैक में जाना होगा कि जब आपकी साइमन कमीशन आई, है ना, Simon go back, then again second round table conference, first round table conference, third round table conference, line wise line में वो सारी चीज़ें आएंगी। Then 1934 में डिमांड होगा अपनी संवैधानिक सभा के लिए, और उसके बाद जाके अगस्त ऑफर आएगा जिसको हम रिजेक्ट कर देंगे, क्रिप्स प्रपोजल आएगा वे रिजेक्ट कर देंगे। Then finally जो आपका आएगा वो कौन सा आएगा? कैबिनेट मिशन प्लान, जिसमें आपके तीन मेंबर होंगे, Pethick Lawrence, Alexander and Stafford Cripps. ये बात समझ में आई यहां तक? क्लियर? गुड, ध्यान देना। अच्छा, सवाल पीछे गलत तो नहीं है ना? हाँ ठीक है। Structure of the Indian constitution, हमारे भारत संविधान जो है, हमारा जो स्ट्रक्चर है वो कैसा संविधान है हमारा, आप समझिएगा इन बातों को। सबसे पहले तो क्या बोल रहा है, हमारा जो सभा है या फिर हमारा जो संविधान है, किस प्रकार की गवर्नमेंट आपकी यहाँ पे चलती है? पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट चलती है, है ना? नहीं, सीजीएल और सीएचएल के जीके में जमीन आसमान का अंतर है। बस वही है कि आ, किसी में ज़्यादा नॉलेज पूछता है, किसी में कम नॉलेज पूछता है, उससे ज़्यादा का नहीं। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट, आप क्या देखते हो कि मैम हमारे यहाँ क्या है? पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। ये हमने किन से लिया था इंस्पायर होके? उन्हीं से जो हम पे राज कर रहे थे। ऑब्वियस सी बात है कि जो आप पे राज करता है, आप जैसा देखते हो एग्जैक्टली आप फिर वैसा करते हो। सिस्टर स्पीड कम कर लो, ठीक है भैया, स्पीड आपकी कम रहेगी, ठीक है, अब आप आराम से जवाब दीजिएगा, ठीक है। तो बोले तो मैम क्या, यूके, यूके जो है यहाँ से हम लोगों ने क्या लिया था, पार्लियामेंट्री। पार्लियामेंट्री का मतलब होता क्या है? देखो पार्लियामेंट इसलिए लिया ना हमने क्योंकि इसमें हमारे पास स्कोप था कि हम एक दूसरे से बहस कर सकते थे, हम एक दूसरे से क्वेश्चन पूछ सकते थे कि भाई ऐसा क्यों नहीं हुआ, है ना, क्या बोले, ऐसा क्यों नहीं है, वैसा क्यों नहीं है, मतलब रिजिड नहीं है कि किसी ने अगर कोई फैसला सुना दिया तो मतलब वो अंतिम फैसला है, कि अगर किसी ने कुछ कह दिया ना तो बस वो अंतिम फैसला है, बस वैसा नहीं होना चाहिए। अपने पास यहाँ पे ऑप्शंस होनी चाहिए कि अपन डिबेट कर सके, अपन पूछ सके चीज़ों के बारे में। हम्म चलिए, आगे बढ़ते हैं। जैसे यूएसए में, अनलाइक यूएसए, यूएसए में क्या है आपको पता है कि मैम यूएसए में किस प्रकार की सभा चलती है? It's a presidential, it's a presidential form. वहाँ क्या है? करता धरता whole and sole is the president. अच्छा, ये जो आपकी लाई गई थी फंडामेंटल ड्यूटीज, ये फंडामेंटल ड्यूटीज संवैधानिक सभा में कब इंक्लूड की गई थी? सबसे पहली बात तो ये है कि हमारे संविधान में कभी भी मैम फंडामेंटल ड्यूटी बोल के कोई चीज़ थी ही नहीं। हमारे यहाँ पर कोई फंडामेंटल चीज़ बोले कुछ थी नहीं। हमारे यहाँ क्या था भैया? फंडामेंटल राइट हुआ करता था। फंडामेंटल ड्यूटी कब लाई गई? फंडामेंटल ड्यूटी आपकी लाई गई मैडम इंदिरा नेहरू गांधी जी के टाइम पीरियड पर, यानी कि 1976 के दौरान पे। ये वो दौरान था जब आपका क्या चल रहा था? नेशनल इमरजेंसी जिस दौरान पे चल रही थी। वेरी गुड, 1976। और कमेटी का नाम क्या था? स्वर्ण सिंह कमेटी। कमेटी का नाम क्या था? Swaran Singh committee. Clear है? ओके, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट के द्वारा, तो 1976 एंड फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट। ये फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट को अपन क्या बुलाते हैं? इसे अपन लघु संविधान के तौर पे ही बुलाते हैं। Very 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 good, बहुत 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 अच्छा। चलिए आगे बढ़िएगा। नेक्स्ट वन, मनी बिल जो है ये डिफाइन किया गया है, किस आर्टिकल में मनी बिल को डिफाइन किया गया है? अब इसको हम जानते हैं कि मनी बिल जो है वो पावरफुल बनाता है। किसको पावरफुल बनाता है? मनी बिल पावरफुल बनाता है आपकी लोकसभा को, यानी कि वो एक एक्सक्लूसिव पावर देता है, है ना? ये बात तो समझ में आई। ये ध्यान दीजिएगा, आर्टिकल 110, आर्टिकल 110, वेरी गुड। अच्छा, अब ये मनी बिल में क्या होता है? ये पावर स्पीकर के पास होती है, ये डिटरमाइन करने की पावर कि क्या वो फाइनेंस बिल जो है, क्या वो मनी बिल है या नहीं है। हाँ, देखो, सिर्फ लोकसभा में इंट्रो नहीं किया जा सकता है इसको, इवन अमेंडमेंट करने का अधिकार भी जो है वो सिर्फ लोकसभा को है। इसके अलावा और किसी को अमेंडमेंट करने का भी अधिकार नहीं है। इसमें होल एंड सोल जो रहेगी चीजें वो लोकसभा के पास रहती हैं, इसमें कोई भी और संशोधन नहीं कर सकता है आके। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट वन, पहले इंग्लिशमैन कौन थे जिन्होंने कांग्रेस के सेशन को प्रेसाइड किया था? एंड we all know कि पहला सेशन जो प्रेसाइड किया था किसी इंग्लिशमैन के द्वारा वो थे आपके जॉर्ज येले। आप मुझे बताइए कि जिन्होंने इन्होंने किस वाले प्रेस किस वाले अधिवेशन को प्रेसाइड किया था? First, second, third, fourth, fifth. Fourth है ना 1888, 1888, fourth, 87, hmm, good. Next one, Which among the following articles of the Indian Constitution provides for all India services? All India services के बारे में जैसे ही जिक्र आता है तो इनमें से कौन सा आर्टिकल है जो उस सेवा के बारे में बताता है? चलिए बताइएगा जल्दी सारे लोग। आ जाओ बेटा, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ।
तीन सौ बारह, तीन सौ बारह, तीन सौ बारह। Very good, very good, very good, very good, very good. तीन सौ बारह क्लॉज टू, तीन सौ बारह सब क्लॉज टू, ठीक है। और अगर कभी पार्ट पूछ दिया तो क्या बताओगे? अगर आपसे पार्ट पूछ दिया कि बताओ किस भाग में जिक्र है, तो क्या बताओगे उस दौरान पर? भाग भाग भाग, तेरह बारह तेरह पंद्रह सोलह, जल्दी से, ठीक है। अरे किसी ने कुछ नहीं देखा है, किसी ने कुछ नहीं देखा है, आगे बढ़ोगे। Which one of the following is not an essential element of the federal form of the government? इनमें से कौन सा एक आवश्यक तत्व नहीं है? जब अगर मैं बात करती हूँ फेडरल गवर्नमेंट के बारे में तो, तो मैम यहाँ पे, यहाँ पे अपने को एक चीज नजर आ रही है और अपने को एक चीज अपने को समझ आ रही है कि फ्लेक्सिबल कॉन्स्टिट्यूशन होना is not necessity, right? Flexible, लचीला संविधान होना फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट के लिए जरूरी नहीं है। Separation of power, independent judiciary, written constitution, kind of ये होना जरूरी है, काइंड ऑफ, है ना। आओ पहले समझते हैं। अब जैसे अगर अपन बड़े स्तर पे किसी का एग्जाम्पल लेते हैं ना, बड़े स्तर पे जब अपन देखते हैं ना फेडरल फॉर्म को, फेडरल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट को जब बड़े स्तर पे देखते हैं तो किसको रेफर करते हैं? यूएसए को। फेडरलिज्म में क्या है ना कि सबके पास अपनी अपनी पावर होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि कोई तुमको पे प्रेसाइड करेगा या किसी और की बातों को आप मान रहे होगे। आप अपने हिसाब से, आप अपने अकॉर्डिंगली चलना चाहते हो, आप स्वतंत्र हो एक तरीके से, मतलब किसी तानाशाह के अंडर नहीं रह रहे हो। जैसे हमारे यहाँ क्या है, आप समझो चीज़ों को, अपन क्या है, अपन क्वाशी फेडरल हैं। अपने को जब लगता है कि हाँ जब फेडरल होना है तो होते हैं, लेकिन जब ऐसा लगता है कि अभी ये ज़रूरत इस चीज़ की है कि अपने को क्या होना है, रिजिड रहना है थोड़ा सा फैसला लेने में, तो अपन रिजिड रहते हैं, है ना। Yes, so we are quasi federal. आप लोग ऐसे बोलते हो ना कि मैम यूएसए का संविधान सबसे छोटा है, लेकिन याद करना मैंने आपको बताया था कि उससे भी छोटा एक संविधान आया हुआ है, वो है इंडोनेशिया का, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन, ध्यान से बताइएगा। According to which of the constitution one of the following rights cannot be taken away during emergency? अच्छा, जब आपातकालीन आती है आपकी, है ना, जब आपकी इमरजेंसी आती है तो कौन सी राइट को आप इनसे हमसे छीन नहीं सकते हैं? क्योंकि हमने ऑब्वियसली हमने जो राइट देखा, हमने जो इमरजेंसी देखी ना 1976 में, वो सबके ना थोड़े से रोंगटे खड़े हो गए थे उस दौरान पे। राइट टू लाइफ है ना, आर्टिकल 21, आर्टिकल 20 छीन सकते हैं क्या? आर्टिकल 20 के अंदर वो जो राइट्स दिए गए हैं वो छीन सकते हैं क्या?
No, remember that. Right to life जो है, आप किसी जीने का अधिकार थोड़ी छीन लोगे। अरे यार, तुमने इमरजेंसी क्या लगा दी, तुम बोलोगे कि तुम्हारा जीने का अधिकार नहीं है, तुम किसी को उठा लोगे, तुम उसको मतलब तुम उसको जान से मार दोगे क्या टॉर्चर करके? ऐसा तो हो नहीं सकता है, है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा अगले सवाल की तरफ। The member, the number of members included in the constitution drafting committee. अच्छा आइए, एक ड्राफ्टिंग कमेटी बैठती है, ड्राफ्टिंग कमेटी जिसका नाम प्रारूप समिति था। क्या नाम था इसका? प्रारूप समिति इसका नाम था। अब इनका काम क्या था? इनका काम था संविधान को ड्राफ्ट करना, चीजों को सही तरीके से सलीके में लगाना। टोटल मेंबर जो इसमें थे सात, कौन बता रहा है ग्यारह? जो ग्यारह बता रहा है मुझे नाम लिख के दो पूरे ग्यारह मेंबर का, पूरा ग्यारह मेंबर का नाम लिख के दो। और अगर एक भी कम हुआ ग्यारह मेंबर से, तुम ना दौड़ लगाओगे उसके बाद स्टेडियम में चार चक्कर। टोटल कितने? फर्स्ट चैप्टर का ये क्वेश्चन है, मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन का सबसे पहला चैप्टर है ये। हिस्टोरिकल बैकग्राउंड के बाद उसके बाद का ये चैप्टर है मेकिंग ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, जिसमें सब साफ साफ लिखा है कि सात मेंबर थे बाबा साहेब को लेके। किताब खोलो जाके लक्ष्मीकांत, सेकंड चैप्टर में जो तुम्हारा है, फर्स्ट चैप्टर जनरली तुम लोग एमटीएस वाले नहीं पढ़ते हो, एससीएचएस वाले एमटीएस वाले वो जनरली पीसीएस वाले लोग ज्यादा पढ़ते हैं। जाके एक बार खोल के देखो सेकंड पेज पे साफ साफ लिखा हुआ है। नालायक कहीं के। अच्छा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, एन माधव राव जिनको replaced by the B L Mitra, क्योंकि उनकी तबीयत खराब थी तो उन्होंने रिजाइन कर दिया था। दूसरे जो आपकी कृष्णमाचारी साहब थे, इन्होंने रिप्लेस किया था खैतान साहब को, क्योंकि उनकी डेथ हो गई थी 1948 के दौरान पे, इसी वजह से। अगला आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सब्जेक्ट जो है वो कंकरेंट लिस्ट का सब्जेक्ट है। आराम से फटाफट बेटा, जी के जी के क्लियर कैसे करे बेटा, उसके लिए पढ़ना पड़ेगा। जी के मेरा लाल, मेरा बच्चा, वो जी के क्लियर करने के लिए जी के पढ़ना पड़ेगा, एक इनिशिएटिव लेना पड़ेगा। वैसे तो हम भी बहुत दिन से चाह रहे कि वेट लूज कर ले, है ना। लॉकडाउन के बाद से धीरे धीरे बढ़ते रहा, बढ़ते रहा, बढ़ते रहा, फिर तबीयत खराब हो गई, है ना। जब मैं गुड़गांव में थी तो वहाँ तबीयत खराब हो गई, उसकी वजह से कभी अचानक से घट जाता था वेट, कभी बढ़ जा रहा था। फिर मुझे लगा नहीं लूज़ करना पड़ेगा, तो उसके लिए एक्सरसाइज करना पड़ रहा है, है ना, डाइट पे ख्याल रखना पड़ रहा है, क्योंकि लाइफ स्टाइल तो ऑलरेडी बहुत ख़राब होती है। सुबह से शाम तक लैपटॉप, कंप्यूटर, है ना, केसेस, टेंशन, उसमें आप कुछ भी खा लेते रहते हो या कभी नहीं खाते हो तो अनटाइमली खाते हो, तो उसके लिए मुझे भी इनिशिएटिव लेना पड़ेगा, जैसे आपको लेना पड़ेगा पढ़ने के लिए, एग्जैक्टली वैसे ही। चलिए, हे भगवान, ma'am ma'am ma'am, criminal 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 matters, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
ओके ठीक है। <laughs> चलिए, क्या कहा मैम हमने? Criminal matters, very good. Next one, criminal matters पे अगर कंकरेंट अगर बनाने लगी तो फिर तो मामला ही अलग हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा फंडामेंटल राइट जो है ये सिर्फ और सिर्फ इंडियन सिटीजन को ही दिया जाता है? क्या कह रहा है भैया? Freedom of religion, freedom of life and personal liberty, freedom of speech, equality before law. अब इस सवाल में दो चीज, ये पक्का एसएससी का सवाल है, मैं बताऊं कैसे। इस सवाल में दो चीज हो सकता है, या तो कोई एक ऑप्शन सही हो सकता है या फिर सवाल में ऑप्शंस गलत हैं। या तो कोई एक ऑप्शन सही हो सकता है या फिर ये सवाल में ऑप्शंस गलत हैं। Freedom of speech, freedom of speech, freedom of speech, equality before law, one C D लग रहा है। Let's discuss about it. इसको डिस्कशन करते हैं, इसको क्या हो गया, इसको एक बार डिस्कशन करते हैं इसके ऊपर, ठीक है। आ जाओ। क्या अगर कोई और व्यक्ति भारत में आता है तो क्या उसको हम धर्म बोले मना कर देंगे, तुम धर्म प्रैक्टिस नहीं कर सकते हो अपना? अगर मान लो कोई व्यक्ति बाहर का और वो इंडिया के में रहता है तो क्या मैं उसको मना कर दूंगी कि तुम इस धर्म को प्रैक्टिस नहीं कर सकते हो, पर्टिकुलर धर्म को प्रैक्टिस नहीं कर सकते हो? मना कर देंगे? नहीं मना कर सकते, वो कर सकता है ना अपने धर्म को प्रैक्टिस, ठीक है। लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी, अगर आप इंडिया में आए तो हम क्या डिस्क्लेमर जारी करेंगे कि कृपया करके ध्यान रखें, अगर आप भारत की सीमा के अंदर हैं तो आपसे आपकी जान कभी भी ली जा सकती है, क्योंकि आपको जिंदगी जीने का कोई अधिकार नहीं। पर्सनल लिबर्टी नहीं है क्या? बिल्कुल है। फ्रीडम ऑफ स्पीच, अच्छा, हर किसी को अपना मत रखने का, अपनी बात रखने की आज़ादी है, लेकिन क्या ऐसा हो सकता है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच के मामले में कोई बाहर का आए और आपके पीएम को आके कुछ बोलने लगे, मुद्दों पे आके राय रखने लगे? है कि नहीं है? तो उस हिसाब से अभी कौन थे हमारे, जावेद अख्तर साहब थे ना, फरहान अख्तर के पिता श्री जावेद अख्तर जी थे ना, जो पाकिस्तान में गए, जिन्होंने बहुत तगड़ा स्टैंड लिया कि यहाँ मैंने देखा छब्बीस ग्यारह के आतंकी घूम रहे हैं खुलेआम, तो उनको तो हिसाब से फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं होना चाहिए था फिर उनको हिसाब से तो। अब बताओ, हाँ अगला, इक्वालिटी बिफोर लॉ, कानून के समक्ष हर कोई समानता है। कानून के समक्ष तो हम ये नहीं देखेंगे कि तुम इंडियन हो, तुम रशियन हो, तुम स्पेनिश हो, तुम पॉलिश हो, हम ऐसा तो नहीं देखेंगे। हम कानून की नज़र में सारे लोग बराबर हैं हमारे लिए। अब बताओ क्या बचा इसमें से?
अब बताओ क्या बचा इसमें? कुछ आपके क्या है, एक्सेप्शंस हैं। सी में क्या है, एक्सेप्शंस हैं, तो इसका जवाब होगा सी, ऑल नहीं होगा, इकलौता है ये। क्या बोला, फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है इकलौता है, लेकिन क्योंकि इसमें कुछ एक्सेप्शंस हैं। क्या है मैम इसमें एक्सेप्शंस हैं, ध्यान रखिएगा। ये मत कर लीजिएगा, ये ना लग जाए आप लोगों को कि मैम हम बोल नहीं सकते। ऑब्वियसली आप अपनी चीज़ों के ऊपर मत में अपनी राय रख सकते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं हो सकता है कि आप यहाँ आके आपको जो मन करेगा आप वो बोलते जाइएगा फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे, है ना। तो वही तो पूछा, फ्रीडम ऑफ स्पीच तो हमें भी सबको है रे भाई, लेकिन हम किसके बारे में बात करते हैं, बाहर वालों के बारे में बात कर रहे थे। आगे देखिएगा, Which article of the Indian Constitution provide for the financial provision? Financial provision के बारे में कौन सा जिक्र करती है? आर्टिकल 360। वो सवाल तुमको थोड़ा हाई लेवल का आ गया, तो पीसेस का सवाल था जो ऐसे नहीं सॉल्व होता, वो तुमको पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ सॉल्व होता कि क्या उस प्रकार में कोई अमेंडमेंट हो सकता है, क्या संशोधन हो सकता है। फ्रीडम ऑफ स्पीच एक बहुत तगड़ा और बहुत बवाल करने वाला मैटर है, है ना। ऐसे नहीं दो तीन प्रकार के केसेस बनाए गए हैं। जैसे किसी को बदनाम करने के दो तीन तरीके होते हैं। आप फ्रीडम ऑफ स्पीच के नाम पे आप क्या कर सकते हो, दो तरीके से, या तो आप उनके खिलाफ कुछ लिख दो, है ना, लाइबल स्लैंडर दो प्रकार होता है डिफेमेशन करने के, जिसके तहत आपको खींचा जा सकता है डिफेमेशन केस के अंदर। या आप किसी के खिलाफ कुछ गलत बात भी अगर आप बोल दे रहे हो ना कहीं पे भी, तो उसके खिलाफ भी आपको टारगेट किया जा सकता है, खींचा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। आ right Pawan, now you are right, JNU type, exactly. क्या बोला हमने, आर्टिकल 360 अभी तक फाइनेंस में लगा है या नहीं लगा है, उसको डिस्कस करेंगे तो 15 मिनट चला जाएगा और बहुत अच्छी टॉपिक है वो, अगर कभी टाइम मिला तो पक्का करेंगे उसको। फाइनेंस जो है आपका, जब पैसे सबके पास खत्म हो जाएंगे, ऐसा कंडीशन अभी तक इंडिया में आया नहीं है, तो एक भी बार अभी तक इंडिया में ये लगा नहीं है, याद रखिएगा। सेकेंड वर्ल्ड वॉर कब जाके एंड हुआ था, याद है ना, पूरा मामला सेकेंड वर्ल्ड वॉर से स्टार्ट हुआ था कि आप जो है सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट कर, करवा दिया। ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि उन्होंने इंडिया को बिना पूछे हमें सेकेंड वर्ल्ड वॉर का पार्टी बना दिया। गांधी जी और बाकी जितने नेशनलिस्ट थे, बाकी जितने नेशनल पार्टी के थे, उन लोगों ने मना कर दिया, बोला भैया लड़ाई तुम्हारी है और तुम्हारी लड़ाई में हम क्यों पार्टिसिपेट करें, ये कहाँ का राइट बनता है। सही बात है। जिन्ना ने कहा हाँ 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 आप कर दो। उसी चक्कर में तो मनाने के लिए हमें इन लोगों ने अगस्त ऑफर भेजा, क्रिप्स प्रपोजल भेजा। फाइनली जाके कब समाप्त हुआ, 1945 में। तब तक अगर हम बात करें, देखो बहुत कुछ हो चुका था। इटली का तुम्हारा जो तानाशाह था वो मारा गया, उसको तो बहुत बुरी तरीके से मारा था, अपनी गर्लफ्रेंड के साथ जा रहा था, बहुत बुरी तरीके से। उसके पिक्चर्स मिल जाएंगे तुम लोग को कोरा वगैरह पे, पिक्चर्स तुम्हें उसके मिल जाएंगे। बहुत बुरी तरीके से उसको मारा था टांग के। अब उसको बस मरा हुआ देख के हिटलर डर गया था, क्योंकि दोनों दोस्त थे, इटली वाला और ये, तो फिर जाके उसने भी सुसाइड किया। खैर जो भी बात है, इसके बाद होगा क्या, इनके पास जान माल सब कुछ खत्म हो जाएगा। भले ब्रिटिशर्स जो इस पार्टी में थे वो लोग जीत जरूर गए थे, लेकिन जीत के भी हार गए थे। जापान भी जो था वो भी अलग तबाह हो गया था, क्योंकि अगर जापान के बारे में अगर हम बात करेंगे तो अलग बात है।
जापान ये वो जगह है जो एक टाइम पे बेल्जियम, सॉरी बेल्जियम कह रही हूँ, बीजिंग, शंघाई, वो जो प्रोमिनेंट एरियाज थे ना जो चाइना के, उन सब पे एक अपना कब्जा जमा के रखा हुआ था। मतलब चाइना कुछ नहीं होता आज, अगर जापान को वो नहीं न्यूक्लियर नहीं गिरता तो पक्का पक्की। हाँ मुसोलिनी, मुसोलिनी के बारे में बात कर रहे थे। हम्म, गुड, नेक्स्ट वन। जयचंद्र जो थे, Jayachandran was daughter of whom? Parvati, Sita, Samyukta, Shakuntala. चलिए फटाफट से एक एंशिएंट का जवाब है आपका ये। Ma'am C C Samyukta, very very good. Samyukta कहाँ के? कन्नौज के राजा के। कहाँ के? कन्नौज के राजा की थी ये बेटी। आगे बढ़िएगा। नाउ महेंद्र वर्मन फर्स्ट जो है ये डिफीट किए गए थे किनके द्वारा? फटाफट से जल्दी जल्दी। सामयिकता हो गया। महेंद्र वर्मन जो थी फर्स्ट, इनको डिफीट किया गया था किसके द्वारा? पुलकेशिन सेकंड के द्वारा। किसके द्वारा? पुलकेशिन सेकंड के द्वारा। अपन अभी चले गए हैं उधर पल्लवाज किंग, फिर जो चालुकाज चले थे, है ना, उसकी तरफ। अब ध्यान दीजिएगा, जिसके बारे में बात करें नेक्टर के बारे में, नेक्टर को डिफीट किसने किया था? ये मुझे लगता है कि ऐसा शायद ही कोई होगा तुम में से जिसने इस, जिसको इसके बारे में नहीं पता होगा। नेक्टर को डिफीट किसने किया था? चंद्रगुप्त। अरे जिस मकसद के लिए चाणक्य ने चंद्रगुप्त को बनाया था, इतनी टफ ट्रेनिंग दी थी, जब ट्रेनिंग टफ लग रही हो, गुस्सा आ रहा हो चीज़ों के ऊपर, है ना, तो समझो कुछ अच्छा होने वाला है तुम्हारे साथ। ओके नेक्स्ट वन, कलिंगा जो है, कलिंगा आपको पता है मैंने बार बार बोला है कि कलिंगा जो था, कलिंगा का युद्ध जीतने के बाद अशोका ने क्या ले लिया? कलिंगा का युद्ध जीतने के बाद अशोका ने बुद्धिज्म ग्रहण कर लिया। ये है कहाँ? आज प्रेजेंट डे में आप कलिंगा को क्या बुलाते हो? आप उड़ीसा बुलाते हो। क्या बुलाते हो आप इसे? उड़ीसा बुलाते हो। द फेमस कलिंगा वॉर, जिसके बारे में चाहे तुम किसी भी सेगमेंट का एग्जाम दे रहे होगे, आपसे पूछता ही पूछता है, कोई भी सेगमेंट का एग्जाम दोगे तो, है ना। चलो next one, Babur was a descendant of his father from where? अब ध्यान से सुनना, पापा के साइड का पूछा है, इसकी माता के साइड का नहीं पूछा है। अगर माता के साइड का पूछता ना, बाबर के माता के साइड का मतलब नानी के साइड का, तो चंगेज खान है। बापा के साइड का पूछा है तो तिमूर है। बहुत अच्छा, वेरी गुड। किसका वंशज था बाबर? अपने पिता के साइड का तिमूर का वंशज था, और ऐसा कहा जाता है कि इसकी जो नानी का साइड था वो चंगेज खान के वंशज थे, यानी मंगोल थे। बात समझ में आई? क्लियर हुआ? कितने लोगों को इसमें डाउट था और कितने लोगों को ये पता चला है?
Good. Next one, the one who considered God as a loving father. किसने भगवान को अपना प्यारा पिता बताने वाली, ये कबीर हर बार में हर दोहे में इन्होंने अपने बारे में जिक्र किया है। Okay, the intoxicating drink was known as what? ये क्या सवाल है यार, इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक। ओके, इसको थोड़ा ये करते हैं, सोमा है, लेकिन ये सवाल कैसे आया इधर पे, वो वैदिक वाला सवाल है, बहुत ज़्यादा टफ हो जाएगा तुम लोग के लिए। टी नहीं, सोमा, सोमा वो एंशिएंट हिस्ट्री का सवाल है। सोमा को बोलते थे, एक स्पेशल ड्रिंक जो बनाई जाती थी ना उस टाइम पे, एंशिएंट टाइम पीरियड पर, हाँ वो उस तरह था। अच्छा, जो अर्लीस्ट संगम लिटरेचर है, इसका सबसे पहला संगम लिटरेचर कौन सा है? मैंने एक बार तुम्हारी क्लास ली थी ना, साउथ इंडियन क्लास, उसे मैंने इसके बारे में बताया था, साउथ इंडियन डायनेस्टी के बारे में, कि जो संगम लिटरेचर जो हमें फाउंड हुए हैं, एक एक टाइम का लिटरेचर जो पूरा डिस्ट्रॉय हो गया था, एक टाइम पे हमें कुछ साक्ष्य मिले थे। और दूसरा जो है, ये कौन बता रहा है, एथोगल कौन बता रहा है? <laughs> पवन कह रहा है यूपीएससी का पेपर है क्या? थौले की पीएम, क्या बोला? थौले की पीएम। चलो चलो आ रहे, इजी पर आ जाए, चलो आओ। लैंग्वेज उर्दू जो है ये किसका मिक्सचर है? उर्दू भाषा जो है ये किसका मिक्सचर है? अब आ गए ना आसान सवाल पे, दो क्वेश्चन टफ पढ़ा नहीं कि बस खत्म। लैंग्वेज उर्दू जो है ये किसका मिक्सचर है? आ आ आ वेरी गुड सम्राट। सिर्फ हिंदी, बड़े स्मार्ट हो तुम लोग, सिर्फ हिंदी लिखे जा रहे हो, दो दो है हिंदी आपकी, पर्शियन और हिंदी, फारसी और हिंदी का मिक्सचर है आपका उर्दू, ध्यान रखिएगा। बात समझ में आई? अब हिंदी जो है वो किसका भी है, वो हल्का हल्का आपकी संस्कृत से ड्राइव हुआ हुआ जगह है। नाउ इलाहाबाद पिलर पे जो इंस्क्रिप्शन लिखे गए हैं, शिलालेख पे जो अचीवमेंट्स लिखे गए हैं, वो किन के बारे में लिखा गए हैं? कई बार मैम हमने अशोका के बारे में तो मैम हमने पढ़ लिया बहुत बार, अब आप इसके बारे में बताइए। वो तो अशोका के बारे में सौ शिलालेख तुमने पढ़ लिए, तेरहवें शिलालेख, चौदहवें शिलालेख बहुत पढ़ लिया, इसका बताओ मैम। समुद्रगुप्ता, लक्ष्मी गुड, ओके, किसके बारे में है? आपको जब पूछता है समुद्रगुप्ता के बारे में तो कहाँ से मिलता है आपको? इलाहाबाद पिलर से आपको मिलता है इसके बारे में। समुद्रगुप्ता को जिसको नेपोलियन बोलते थे, पता नहीं नेपोलियन को क्यों ही बोलना था, ये उनसे भी ज़्यादा महान थे बाय the way, तो उनको नेपोलियन बोला जाता था उस दौरान पे। फिर वीणा के बारे में, युद्ध के बारे में अगर बोला जाए तो सबसे ज़्यादा, इवन आप लोगों ने हिस्ट्री में क्लास सेवन्थ की हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा जिनके बारे में पढ़ा होगा वो मुझे लगता है आपने समुद्रगुप्ता के बारे में ज़्यादा क्वेश्चन पढ़े होंगे उस टाइम पे, गुप्ता डायनेस्टी। और किसको नानी याद आती थी क्लास सेवन्थ में पढ़ने में? <laughs> ध्यान दो, जीडी बेथन जो कि क्लोजली एसोसिएटेड थे, किस फील्ड से इनका नाम जुड़ा हुआ था? जॉन एलियट ड्रिंक वाटर, क्या बोलते थे इनको, बेथुन ऐसे बोलते थे। आज भी बेथुन कॉलेज जो है ये कोलकाता में बहुत सारा है, और बेथुन कॉलेज कंप्लीट तरीके से पूरी गर्ल्स कॉलेज है, यानी कि इन्होंने किसके ऊपर जोर दिया था सबसे ज़्यादा? गर्ल एजुकेशन के ऊपर ज़्यादा जोर दिया था, लड़कियों के एजुकेशन के बारे में ज़्यादा जोर दिया था। जिस टाइम पे देखो, ऐसा नहीं कि एजुकेशन के बारे में अगर हम जिक्र बोलेंगे ना तो बहुत पहले से है।
इवन आप अगर कंटेम्प्रेरी लिटरेचर में अगर आप चले जाओ, कंटेम्प्रेरी अगर तुम थोड़े से वैदिक पीरियड में अगर तुम चले जाओगे, तुमको उस दौरान पे भी क्या मिलेगा कि हमारे यहाँ महिलाओं को हमेशा रिगार्ड किया गया था कि लिटरेचर पढ़ने में, उनसे उनसे ओपिनियन लेने में। ये जैसे जैसे वक्त बीतता गया ना, मध्यकालीन भारत आया ना, वैसे तो चीज़ें बिगड़ती गई। लोग दूसरे को देखे, रानियाँ सिर्फ सजती हैं, रानियाँ सिर्फ ये करती हैं, हमारे ऐसा कभी नहीं था, कभी नहीं। तुम अगर महारानियों को देखोगे जो अभी बहुत फेमस हो रही थी, गायत्री जो महारानी थी, यू लुक एट हर, कितनी सुंदर, कितने अच्छे से वेल ग्रूम्ड तरीके से रहना, तैयार होना, है ना, the way she used to carry herself, बहुत एजुकेटेड। तो ये हमारे बहुत प्रथा बहुत पहले से था। आपने देखा झांसी की रानी है, उनको बच्चे से बोलना आता है, बात करने आता है, इंग्लिश आता है। मुगल थोड़े ही थे भैया कि हमको सिर्फ यही सिखाया गया है कि तुमको ना लड़ाई लड़ना है, तुमको बस सजना है संवरना है, घर में बैठना, तुमको ना कुछ नहीं आता, ए बी सी डी कुछ नहीं आता, तुमको जानकारी नहीं है तुमको, राइट। हाँ, अर्ली वैदिक पीरियड में, ओके। तो इनके बारे में क्या हुआ, उस टाइम तक बहुत मुश्किल हो गया था कि जब ये सारी चीज़ें रोकनी कि लड़कियों को नहीं पढ़ाया जाए, तो पढ़ाने के लिए बहुत सारे कॉलेजेस खोले गए। आपने देखा उधर सावित्रीबाई फूले फिर लेके आई, है ना। सब मध्यकालीन भारत का जो मॉडर्न इंडिया आया, यानी मॉडर्न हिस्ट्री जब आया, तब तक हमारी जनजा हमारी जो जातियाँ बहुत पीछे जा चुकी थी। अगला, which of the following language was first issue in journal Ghadar. Ghadar जो आपका अखबार जो पब्लिश हुआ था जर्नल, ये सबसे पहले उर्दू भाषा में हुआ था। अगर गदर पार्टी के बारे में बोलोगे तो लाला हरदयाल, लाला हरदयाल सैन फ्रांसिस्को में इन्होंने यूएसए में जाके इन्होंने पार्टी को फाउंड करके रखा था। आगे ध्यान दीजिएगा, who characterize the policy of moderate leaders as a political mendicancy. बताइएगा भैया, उनकी नीतियों को इस तरीके से थोड़ा डिमीन करने वाले अगर मैं अगर बोलूं तो कौन रहे थे? बाल गंगाधर तिलक साहब। देखो हुआ क्या था तिलक साहब, मैं बताती हूँ हुआ क्या था। देखो, जब आप बहुत ज़्यादा शांत रहते हो, कोई आपके ऊपर अत्याचार किया जा रहा है, किया जा रहा है, किया जा रहा है, बहुत ज़्यादा शांत रहते हो आपके, तो हम आसानी से इसके साथ उसके साथ हम आसानी से मैटर को सुलझा लेंगे। तो कहीं ना कहीं वो एक दिन बहुत टॉक्सिक हो जाता है वो सारी चीज़ें कि कब तक शांत रहेंगे, मरे जा रहे लोग, क्योंकि हम एक बेटर पोजीशन पे हैं इसलिए हमको लोग, हम नहीं मर रहे हैं। ये तो वैसे ही सीन हो गया, सिनेरियो हो गया कि कोविड में हमारे पास ऑक्सीजन है, हमारे पास खाना है, हमारे पास प्रिविलेज है, तो हमने ऑक्सीजन के सिलेंडर भर लिए हैं, अब शांति से बैठो ना, आराम से ठीक होगा, बाकी लोग मर जाए क्या हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो ऐसी मॉडरेट नीति कि बाकी लोग कुछ भी होता रहे, धीरे धीरे करेंगे ना चीज़ों को, उधर लोग मरते जा रहे थे। गाइस आज आपका आखिरी दिन है इसका, हाँ आज आपका ये आखिरी दिन है शुभारंभ सील का, ठीक है। यहाँ पे कोड लगाना है आपको दिव्या का, ठीक है। चलो ओके, आगे बढ़ जाए फिर। ध्यान दीजिएगा, मास्टरली इनएक्टिव जो थी, ये पॉलिसी जो थी मास्टरली इनएक्टिव, ये किससे जुड़ी हुई थी?
जल्दी जल्दी जल्दी। देखो जवाब जो है, ये सवाल जो है, ये तुम्हारा जवाब दे रहा है। जवाब आया बी जॉन लॉरेंस। चलिए अब इसके बारे में दो बातें कर लेते हैं। आइए, क्या था ये, पहले इसको समझते हैं। क्या कह रहा है सवाल? मास्टरली इनएक्टिव, मतलब इस चीज के करता धरता तो तुम होगे, कहीं ना कहीं मास्टर तुम होगे इस चीज के, लेकिन तुम एक ऐसे मास्टर होगे जो कि अपने काम में इनएक्टिव है। मतलब हम हमेशा जब भी फ्लैट देखने जाते हैं किसी दूसरे शहर में, तो हम क्या कहते हैं कि we want no landlord interference. What we want, landlord interference नहीं, चिक चिक करना यार, बत्ती जल रही है, जल रही है, बिजली बिल हम दे रहे तो तुम तो, तो आपको क्या हो रहा है, जब हम दे रहे तो आपको क्या फर्क पड़ रहा है, राइट? तो अपन क्या कहते हैं कि नो लॉन इंटरफेयर, लैंडलॉर्ड का इंटरफेरेंस ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब ज़्यादा इंटरफेयर ना करे लोग। जिंदगी जीना है, तुमको पेमेंट चाहिए, पेमेंट कर दे रहे, पचास हज़ार पेमेंट है, तुम्हारा बिजली बिल है, जो भी है पेमेंट लो, बस ज़्यादा नहीं करना। तो इसका बस एग्जैक्टली यही चीज़ है, इसका यही कहना था कि देखो ज़्यादा ना नो इंटरफेरेंस पॉलिसी को फॉलो करते हैं, ज़्यादा ना चीज़ों में इंटरफेयर नहीं करना है, जो चीज़ें हो रही हैं होते रहो, बट उसको अपने ध्यान में रखो, ये नहीं कि बिल्कुल खुला छोड़ देना है, थोड़ा वॉच में रखना है लेकिन इंटरफेरेंस नहीं करना है, है ना, इस तरीके की चीज़ें। देखो अब ये सवाल आएगा तुम लोग बता दोगे ना, अब ये सवाल आएगा तुम लोग बता दोगे ना। Next one, young Bengal movement जब स्टार्ट हुआ तो पह-, सबसे पहले किसके द्वारा स्टार्ट हुआ? यंग बंगाल मूवमेंट में बोला गया कि जो नौजवान हैं, स्पेशली कैलकाटा से जब शुरू हुआ था तो बोला कि जो नौजवान है जिनको मॉडर्न एजुकेशन की ज़रूरत है, सबसे पहली चीज़ तो ये है। जी डेरोजो, जे वी एच वी डेरोजो, है ना, ये प्रोफेसर थे खुद हिंदू कॉलेज में, तो उन्होंने इस चीज़ को स्टार्ट किया था कि सबसे पहले मॉडर्न एजुकेशन की तरफ बढ़ना है, लोगों की तरफ बढ़ाना है मॉडर्न एजुकेशन की तरफ। आगे बढ़िएगा। कमेंट सेक्शन में क्या चल रहा है भाई, मैंने नहीं देखा, मैं सिर्फ जवाब देख रही हूँ। कुछ चल रहा है क्या कमेंट सेक्शन में? Okay ma'am, I am goods railway guard, चला गया उसका, कुछ लिखा था उसने, ma'am goods railway guard, I am watching your session from duty. That's great बच्चा, ध्यान दीजिएगा।
अब मैंने क्या बोला इसके बारे में कि 1857 में जब रिवोल्ट हुआ, क्या हुआ 1857 में जब रिवोल्ट हुआ, तो इस रिवोल्ट के बाद ये इतना अपने आप में इतना बवाली मचाया ना, इस रिवोल्ट ने इतना बवाल क्रांति मचा दी, क्योंकि देखो पहली बार ऐसा हुआ, ऐसा नहीं कि पहले, इससे पहले लोगों ने कभी आवाज़ नहीं उठाई थी, लोगों ने आवाज़ उठाई थी इससे पहले, लेकिन तब एक नहीं हुए थे। इस टाइम पीरियड पर 1857 के टाइम पीरियड पे at least different different reason के लिए ही सही, लेकिन एक हुए थे। हाँ, इसमें कुछ कमियां थी कि यहाँ पे अभी तक नेशनलिज्म की भावना नहीं थी। यहाँ पे भावना क्या थी, अभी हमको टैक्स ज़्यादा देना पड़ रहा है, आ, यहाँ धर्म का मामला हो रहा है, बीफ का यूज़ किया जा रहा है, सुअर का मांस का यूज़ किया जा रहा है, ठीक है। आ, फिर मामला <coughs> जमींदारी छीन ली हमसे, <coughs> हमारा राज हमसे छीना जा रहा है, ये सारी चीज़ें कही जा रही थी। लेकिन एट लास्ट कुछ कहते हैं ना, something is better than nothing, at least सारे लोग आए तो एक साथ, वो हमारे लिए बड़ी बात थी। खैर 1857 के रिवोल्ट के बाद ही लोग इतना हिल गए कि इनसे हटा दिया गया कंपनी, बोला गया कि भाई कंपनी अब तुम फेल कर चुके हो, यहाँ पे कंपनी रूल, लोग गुस्सा हो चुके हैं तुमसे, तो एक काम करो अभी कंपनी रूल को खत्म करते हैं और आपकी ब्रिटिशर्स का सेकंड फेज स्टार्ट होता क्राउन रूल के अंतर्गत। देखो लोग वही थे, चीजें वही थी, बस नाम चेंज कर दिया गया था, है ना, ऑफिशियल वे में, that's it. Aurobindo Ghosh was defended in the Alipore bomb case. किनके द्वारा अरविंदो घोष को डिफेंड किया गया था अलीपुर बॉम्ब केस में? इन्हें आप देशबंधु के नाम से भी जानते हैं, एमिनेंट जूरिस्ट रहे थे उस दौरान पे। C R Das, C R Das, C R Das, बहुत बढ़िया। क्या कहा मैम? C R Das. आगे बढ़िएगा। Who among the following was associated with the Prarthana Samaj? प्रार्थना समाज से इनमें से कौन से थे जो जुड़े हुए थे? सवाल हमने आपसे पहले भी किया था, हमने बोला एन जी चंदवाकर साहब। केशव चंद्र सेन ने इनको मदद की थी उस दौरान पे प्रार्थना समाज को बॉम्बे में फाउंड करने में। आगे बढ़ जाइएगा, क्या कह रहा है? Scientific society was founded by whom? Good evening, good evening Arshad बेटा, गुड इवनिंग। कैसा गया exam? All good ma'am? D D D D D, Raja Raja, okay, Raja Shiv, Raja Shiv, B, Sir Syed Ahmad Khan या फिर ए या बी, पहले इतना बताओ। जो तुम लोग कंफ्यूज हो रहे हो, राजा शिव प्रसाद, फिर कह रहे हो सर सैयद अहमद खान, किस बात का कंफ्यूजन है? बी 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 पक्का लगा दे टिक। अब सुनो ध्यान से, सर सैयद अहमद खान के बारे में जब बात करते हैं तो एजुकेशन को लेके क्या ये पॉइंटर साबित थे? क्या ये चाहते थे कि मुसलमानों में मॉडर्न एजुकेशन को इंट्रोड्यूस कराया जाए, ये जो सेगमेंट है वो सेगमेंट कहीं ना कहीं आगे बढ़े? हम्म आगे देखिएगा, the system of indirect election was introduced when. आप समझना, जब आपको याद होगा कि इस दौरान पे लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई गई थी और ये लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थी इसको इनडायरेक्ट तरीके से चूज करके बनाया गया था। आज क्या होता है, आप ऐसे समझो ना, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की कैसे हुई थी, इनडायरेक्ट हुई थी। आज अब प्रेसिडेंट का जो इलेक्शन होता है कैसे होता है, इनडायरेक्ट होता है। आप तो नहीं जाते हो वोट देने के लिए। 1892 रे बाबा, कौन 1909 में पहुंचा है? हिंट भी दे दिए लेजिस्लेटिव काउंसिल, फिर भी नहीं। 1892 कब? 1892। चलो आगे देखो, राहुमनी मजदान सभा जो है ये एसोसिएटेड थी किसके साथ जुड़ी हुई थी? एक्चुअल में देखो ये 1851 का एक ग्रुप था, 1851 में ये ग्रुप था इंग्लिश स्पीकिंग पारसीज का। किसका? इंग्लिश स्पीकिंग पारसीज का। एजुकेशन की वैल्यू बहुत रही है, इवन पहले भी बहुत ज्यादा वैल्यू रही है। एजुकेशन ही तो मैटर करता है, वो इंग्लिश में बात कर रहा है, अरे देखो इसमें बात कर रहा है इंग्लिश में, क्यों? क्योंकि उस टाइम पे अंग्रेज हम पे रूल कर रहे थे, तो उनकी भाषा में बात करने वाला है ना, उनकी भाषा में उस टाइम पे बात करने वाला। आज क्या होता है, आज इंग्लिश सबको आती है, एवरीवन, मतलब ऐसा शायद ही कोई नहीं आती, मतलब मुझे लगता है कोई ऐसा है ही नहीं, सबको आती है। आज कोई संस्कृत बोलता है तो हमें लगता है कितना विद्वान है, जनरली मुझे तो लगता है भैया, मैं बड़ा इंप्रेस हो जाती हूँ। मुझे लगता है मतलब ये इंसान, मतलब मुझे बड़ी इच्छा होती है उन लोगों से बात करने की संस्कृत में जिनकी इतनी अच्छे अच्छे मंत्र उच्चारण करते हैं, इतने बढ़िया तरीके से पढ़ते हैं कि कहने का नहीं है। मतलब जो आपको आज के समय में कॉमन चीज़ें हैं कि आपको इंग्लिश सबको आ रहा है, हिंदी सबको आ रहा है, उस टाइम पीरियड पे आपको संस्कृत बोलने आ रही है, आपको अपना रूट लैंग्वेज पता है बेसिकली। चलिए आगे बढ़ते हैं। बेटा अगर तुमको इंग्लिश नहीं आती तो तुम ये नहीं पढ़ पाते, इंग्लिश आने का मतलब समझो। चलिए आगे बढ़िएगा। तो ये जो सारा का सारा था ये किस पे था? Regeneration of the social condition of the Parsis and restoration of Zoroastrian religion. ये मैंने आपको सुबह पढ़ाया था ना, सुबह पढ़ाया था या मैंने मास्टर क्लास से बताया था ज़ोरास्ट्रियन रिलीजन के बारे में जो मैंने जिक्र किया था। नेक्स्ट वन ध्यान दीजिएगा, रिवोल्ट 1857 का जो था ये इनमें से एक उर्दू पोएट रहे थे जिन्होंने उसको विटनेस किया था, जो इस टाइम पीरियड पर थे। <laughs> एक ने लिखा है अनिल ने, अहम संस्कृत जानती। That's great, that's great. Hmm, impress हो गई मैं, बहुत बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। गालिब, गालिब की शायरी तो आपने बहुत ही ज्यादा पढ़ी है मैम। आगे बढ़िएगा। अभिनव भारत जो कि एक सीक्रेट सोसाइटी रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइज था 1904 में किसके द्वारा? हमने आपको कल ही इनके बारे में बताया था कि इनको काली पान, काला पानी की सजा दी गई थी कितने टाइम पीरियड तक।
वी डी सावरकर साहब, बहुत अच्छे। किन के बारे में कह रहे हैं? सावरकर जी के बारे में। आगे ध्यान दीजिएगा। हम्म, next one, the propounder of drain theory in India. Again the same thing, same thing, same thing. किसने कहा था कि ब्रिटिशर्स जो है, ईस्ट इंडिया कंपनी जो है, ये असल में भारत से सारा का सारा पैसा निकाल के लेके जा रही है, खत्म कर रही है, खोखला कर रही है भारत को। ये कुछ बना नहीं रही है कि तुमको अगर इसने ये बना दिया, इसने वो बना दिया, ना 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 ना, ये असल में अपने फायदे के लिए रेलवे बना रही है, अपने फायदे के लिए स्टेशंस बना रही है, है ना, क्योंकि उनको यहाँ पर राज करना था। दादा भाई नौरोजी, जिन्हें आप ग्रैंड गोल्ड, क्या बोल रही हूँ मैं, ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से भी आप जानते हैं। किस नाम से? ग्रैंड ओल्ड मैन के नाम से आप जिन्हें जानते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। ये वो व्यक्ति हैं जो उस टाइम पीरियड पर आपकी ब्रिटिश की संसद में पहले इंडियन मेंबर थे, ठीक है, ओके। आगे देखिएगा, अनुशीलन समिति जो कि आपके ढाका में है, आपको बताना है इसके बारे में कि किसने फाउंड किया था। पुलिन बिहारी दास ने, ध्यान रखिएगा। यस, अरे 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 अरे, आगे बढ़िएगा। Among the which of the following of the Indus civilization were, इनमें से किस प्रकार के लोगों को आप बोलिएगा कि ये लोग जो थे इंडस वैली सिविलाइजेशन वाले थे, जल्दी से बताइएगा। आपको याद है जब मैंने आपको स्टैटिक का एक, अ, क्लास करवाई थी जिसमें मैंने आपको ट्राइब्स के बारे में जिक्र किया था और मैंने आपको बताया था कि जितने ट्राइब हैं, मैं, आप सब, हम सब ट्राइब थे, हम सब कहीं ना कहीं से उठ के आए थे। मैंने क्या बोला, कोई आर्यन था, कोई मंगोल साइड से उठ के आया था। मैंने क्या बोला, जिनके फीचर्स कैसे होते हैं, घुंघरेले बाल होते हैं, है ना, स्किन कलर थोड़ा सा डार्क होता है, नोज थोड़े से, मतलब मैंने आपको पूरा फीचर्स बताया था। पेल स्किन जिनके होते हैं, तो ये सब कौन थे? जैसे आप कहते हैं मैम हाँ वो साउथ इंडिया में पाए जाते हैं। मैंने क्या बताया था कि अच्छा देखो ये आपके मंगोलिया ट्राइब से आए थे, मंगोल के साइड से जो लोग आए थे उस टाइम पीरियड पर, तो वैसे करके जो जो जहाँ जहाँ से जैसी जैसी जगह से आया था, तो ये वो एक टाइम पीरियड था, मेडिटेरियन टाइम पीरियड था, जब ये कॉम्बिनेशन था, रेसेस का कॉम्बिनेशन था, अलग अलग लोग थे, अलग अलग जगह के अलग अलग रेसेस के लोग आए हुए थे। समझ में आई बातें? आप, मैं, हम सब, हम सब कहीं ना कहीं से आए हुए हैं, है ना। आप कहते हो ना अचानक से आप देखते हो कि किसी का स्किन कलर एकदम एक्सट्रीम डिफरेंट हो जाता है, एक्सट्रीम। आप लोगों ने इनको देखा है, क्या नाम है इनका, संजिदा शेख नाम है उनका, I guess. She is extremely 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 fair. मतलब कैमरा में इसलिए वो कैमरा जेनिक है नहीं, मतलब फोटोजेनिक है नहीं, लेकिन एक्सट्रीमली एक्सट्रीमली फेयर है। आपको देख के लगेगा कि मतलब वो अरब है, मतलब अरब क्या मैं बोलूँगा पार्शियन टाइप के लगेंगे, आईज हल्का ग्रीनिश टाइप का है, डिफरेंट। आप देखते हो, आप लड़कियों को देखोगे, अगर आपने अरब्स की लड़कियों को देखा होगा, अपने अफगानिस्तान से एक जगह है, क्या नाम है उस जगह का, मैं नाम बोल रही हूँ, वहाँ पे लड़कियों के आईज हल्के ग्रीनिश टाइप के होते हैं, तो ये पहले ना जस्टिफाई किए जाते थे। मैं बोल रही हूँ, कौन?
चलो हाँ, Sanjida, yes, she is very beautiful, very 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 very. मैंने बहुत पहले उनको देखा था, एक बार एक अपन होटल में गए हुए थे खाना खाने, तो वहाँ पे उनको मैंने देखा था सामने से, मतलब एक्सट्रीमली, मतलब वो जिससे वो अगर एंटर करे तो लग रहा था पूरा रोशनी हो जा रहा है इस माफिक। कैमरे पर सच में उनका वैसा दिखता नहीं है जितनी वो है fair. Now next one, who is named as the flying Sikh of India? आपको बता रहा है कि इसे फ्लाइंग सिख कहा जाता है। और ये सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये फ्लाइंग सिख कहने वाले भैया पाकिस्तान में जो आपके आर्मी जनरल थे उन्होंने इनको खिताब दिया था उस टाइम पे फ्लाइंग सिख की। हर कोई बस देखता ही देखता रह गया था। मिल्खा सिंह, आपका वक्त नहीं डिसाइड करता है, आपके हालात नहीं डिसाइड करते हैं कि आप कल को क्या बनेंगे। अगर आप ये कहते हैं कि मेरे पापा ये नहीं करते थे, है ना, मेरी मम्मी ये नहीं करती थी, हम एक गरीब फैमिली से बिलोंग करते हैं, हमारे पास ये साधन नहीं था, हमारे पास वो साधन नहीं था, यकीन मानो तुम्हारे हालात, तुम्हारा घर, तुम्हारा परिवार ये डिसाइड नहीं करता है कि तुम क्या करोगे या क्या नहीं करोगे। डिसाइड करने वाले सिर्फ तुम होते हो, तुम्हें छोड़ के और कोई नहीं है। तुम डिसाइड करोगे तुम्हें क्या करना है, तुम्हें क्या बनना है, उसके अलावा और कोई नहीं है डिसाइड करने वाला। सब कुछ तुम्हारे अपने हाथ में होता है कि मेरे को खाना नहीं मिल रहा, मेरे को ये, तुम कब कहाँ पहुंच जाओगे एक याद याद रखो, तकदीर भी उसके सामने झुक जाती है जब तुम इतना मेहनत करोगे ना कि उसको भी तुम मजबूर कर दो अपने सामने झुकने से। बात समझ में आई? Take an example, the great Milkha Singh, great great Milkha Singh. Next one, the first Indian to cross the seven important seas by swimming. और ध्यान रखना, लोग क्या बोलते हैं बिल्कुल भी ध्यान मत देना। ये वही लोग हैं जो आज तुम्हारी बुराई कर रहे हैं, कल तुम कुछ कर लोगे तुम्हारे लिए तालियां बजाएंगे। बात समझ में आई? ये वही लोग हैं। हे भगवान। मैम मैम बुला चौधरी, बुला चौधरी, बुला चौधरी। बेटा हम इंग्लैंड से है कि नहीं है इससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन तुमको हम पक्का भी इंग्लैंड भेज देंगे, इसका जवाब अगर तुम्हारा सही नहीं आया तो। नालायक कहीं के। बुला चौधरी, इन्होंने आपके टोटल सेवन इंपॉर्टेंट सीज को क्रॉस किया था, सात समुंदर पार। एग्जैक्टली, लेकिन ये किसी के पीछे पीछे नहीं, ये अपने लिए सात समुंदर पार। नेक्स्ट वन, ध्यान दीजिएगा, क्या कह रहे हैं कि what is the duration of normal hockey match. Hockey match का नॉर्मल ड्यूरेशन कितना होता है? जल्दी। 40 70 40 70 70 नालायक, 40 नहीं 70 मिनट। ये हमारे देश में भी हालात हैं हॉकी को लेके। चलिए, किस कंट्री ने होस्ट किया था फीफा वर्ल्ड कप 2022? और फीफा जीता किसने था? जो पूरी टाइम तुम लोग जो थे, तुम लोग बैठे हुए थे फीफा देखने के लिए। भाई मुझे एकदम अंदाजा नहीं था कि ये फुटबॉल के इतने सारे फैन होते। मुझे पता था कि इंडिया में क्रिकेट के बहुत फैन है, है ना, स्पेशली इंडिया पाकिस्तान का जब होता है तो पक्का फैन उठाते हैं, लेकिन इतना फैन फॉलोइंग फुटबॉल का। अर्जेंटीना जीती थी, यस it's Qatar.
अरे क्या पूछे, होस्ट किसने किया था? कतार ने होस्ट किया था, जीती कौन थी? अर्जेंटीना, लेकिन होस्ट किसने किया था? हाँ good. Next one, Hunter commission जो आई थी इसने अपनी रिपोर्ट किसके ऊपर दी थी? हंटर कमीशन पूछे हैं, हंटर कमिटी नहीं पूछे हैं। हंटर कमिटी आई थी जालियांवाला बाग के लिए, कमीशन आई थी फॉर व्हाट? एजुकेशन, प्राइमरी और हायर, प्राइमरी और हायर एजुकेशन, गलत जा रहे हो। प्राइमरी एजुकेशन किसके लिए? प्राइमरी एजुकेशन के डेवलपमेंट के लिए आई थी उस दौरान पर। कैबिनेट मिशन को हेड किसने किया था? तीन मेंबर थे इसमें, थ्री मेंबर्स थे ये तीनों के तीनों। हेड कौन थे? Pethick Lawrence. Head was Pethick Lawrence. Done. Next one, आपने बताना है कि who of the following is the author of the collection of poem called Golden Threshold. कौन थे भैया इसके ऑथर? चलिए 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 फटाफट से फटाफट से। आजकल आपने इनकी वो देखी होंगी, बहुत अच्छी इनकी एक वीडियो उस टाइम पे वायरल हो रही है जब इन्होंने यूएन में रिप्रेजेंट किया था इंडिया को साड़ी पहन के, कितनी खूबसूरती के साथ। सरोजिनी नायडू जी, इन्हें क्या बोला गया था? नाइटिंगेल ऑफ इंडिया की उपाधि दी गई थी। किसकी? नाइटिंगेल ऑफ इंडिया की उपाधि इनको प्राप्त है, याद रहेगी। हाँ, वेल डन, गुड। बात आती है यूपी पहली महिला गवर्नर के बारे में कि पहली महिला गवर्नर कौन रही थी, तो वो आपकी सरोजिनी नायडू जी रही थी। ये भी याद रहेगा। कहाँ की रही थी? उत्तर प्रदेश की रही थी। अगर आपसे इतना डीप में पूछ दिया कि बताओ कहाँ की हैं, तो बोलेगी मैम अपन कि मैम उत्तर प्रदेश की है। Next one, creation of new state. अगर मेरे को ना क्रिएट करना हो नया स्टेट या मेरे को चेंज करना हो, नाम चेंज करना हो स्टेट का, तो मेरे को अमेंडमेंट करने की जरूरत है किस शेड्यूल में? फर्स्ट शेड्यूल में मैम, सेकंड शेड्यूल में, थर्ड शेड्यूल में? थर्ड शेड्यूल में अमेंडमेंट करेंगे। अरे कोई नया स्टेट ला रहे हो, कोई नया राज्य ला रहे हो, मतलब देश में एक अमेंडमेंट हो रहा है तो सबसे पहले होना होगा उसको। तो देश में चेंज आ रहा है, ऐसे समझो ना, देश में चेंज हो रहा है, तुम देश के टेरिटरी को चेंज कर रहे हो उस दौरान पे। हट, आर्टिकल थोड़ी पूछे थे यार, शेड्यूल पूछ रहे हैं ना, अनुसूची पता है ना क्यों बनाया गया इसको, शेड्यूल से क्यों बनाया गया? फॉर कैटेगराइजेशन, फॉर टेब्यूलेशन, कि आपको एक जगह पे सारी चीजें जो है वो मिल जाए, पूरा संविधान आपको पढ़ने की दरकार ना पड़े। गाइस आपके टेलीग्राम का चैनल है, इसे ज्वाइन कर लीजिएगा। ओके, सारी पीडीएफ फाइल जो आपको यहीं मिलेंगी, क्लासेस की डिटेल भी आपको यहीं पे मिलती है। आगे देखो अगला क्या कह रहा है कि which of the following is not appointed by the president of India. अब बताओ इनमें से किसको अपॉइंट नहीं किया जाता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के द्वारा?
मैम वाइस प्रेसिडेंट, ठीक है ठीक है ठीक है, मैं समझ गई, समझ गई बाबा कि तुम लोग आर्टिकल समझ लिए थे, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। वीपी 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 <laughs> एक साथ सबको जवाब आना शुरू हो गया। अच्छा देखो वाइस प्रेसिडेंट साहब, आपको क्या पता है इनके बारे में कि मैम ये जो होते हैं आपके एक्स ऑफिशियल चेयरमैन होते हैं। ये भी क्या होते हैं मैम, ये आपके एक्स ऑफिशियल चेयरमैन होते हैं आपकी राज्य। ये डॉक्टर्स ऐसे ही लिखते हैं ना, हाँ ग्रेट यार, मैं कोशिश कर रही थी उनकी, क्या कहा, हाँ गुड। <laughs> नेक्स्ट वन, अच्छा अगर प्रेसिडेंट की अगर सीट अगर खाली रहती है तो आपको कितने वक्त में उनकी सीट को भरना होगा, इतनी बात बताइए मुझे। छह महीने में बताया था आपको। अब पूरी प्रोसेस एक बार दोबारा देख लेते हैं जल्दी जल्दी। क्या बोले कि मैम प्रेसिडेंट की पोजीशन वैकेंट है तो अपने वैकेंट नहीं रहने दे सकते पोजीशन को। वीपी साहब को बोलेंगे कि आप एज अ एक्टिंग प्रेसिडेंट आप इस जगह को अभी होल्ड करो, and we have to ensure that कि अपन छह महीने के अंदर अंदर अपन इलेक्शन दोबारा कंडक्ट करवा दे, अपन छह महीने के अंदर अंदर, ये अपने को इंश्योर करना होगा। अच्छा वीपी नहीं होंगे तो कौन बैठेगा मैम, सीजीआई बैठेंगे। वीपी नहीं होगा तो कौन बैठेंगे मैम, सीजीआई बैठेंगे। ये सवाल आपसे पूछा गया है एसएससी में कि अगर मान लीजिए कि प्रेसिडेंट भी नहीं है और वीपी भी नहीं है तो इन दोनों की एब्सेंस में who will preside that position, who will preside that vacant position of president, कौन करेगा मैम, सीजीआई साहब करेंगे। बात समझ में आ गई, क्लियर? हाँ गुड। आगे देखना अगला सवाल क्या कह रहा है, द कम्युनिटी डेवलपर प्रोग्राम जो कि लॉन्च किया गया था आपकी किस साल में, फटाफट से। एक सामुदायिक विकास कार्यक्रम की जो किस साल में इसकी शुरुआत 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 करी गई थी, जल्दी जल्दी बताएंगे सारे लोग। शुरू हो गया 52 52 53 52 53, ठीक है। आपको क्या, आपको ऐसा क्या चीज आपने 53 जवाब दिया जिन जिन लोगों ने, चाहे एनिमल हस्बेंड्री की बात हो चाहे एग्रीकल्चर की बात हो, सारा का सारा इसमें आपका इंट्रोड्यूस किया गया था। कब मैम, 1952 में। आगे देखिएगा क्या पूछ रहा है, कंप्ट्रोलर जनरल के बारे में। Comptroller and auditor general of India जो है ये आपका अपॉइंट किया जाता है किसके द्वारा, फटाफट से जल्दी जल्दी। अब पता है अब गर्मी का टाइम आ चुका है, अब एसी वीसी लगता है अब ऑन करने का टाइम आ गया है, अब लाइट से प्रॉब्लम होने लगी है। ओके Ma'am president, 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 president. Okay, अच्छा ठीक है, एक बात बताओ, अगर किस हटाने की बात आती है, अरे अरे बाल अलग से हो गए, खैर एक मिनट मारो इस चीज़ को। अगर हटाने की बात आती है किसको, प्रेस, अ, किसको, अरे क्या बोल रही हूँ, कैग को, तो कैसे हटाइएगा आप? आप क्या कैग को ऐसे ही हटा सकते हैं अपनी जगह से? आप कैग को अपनी जगह से हटा सकते हैं यूँ ही कि आपको मन करेगा और आप इन्हें हटा देंगे? गुड गुड, सेम मैनर है जिस मैनर में आप हटाएँगे किसी जज को एग्जैक्ट तरीके से। हाँ, जैसे आप जज को हटाते हैं ना, जैसे इम्पीचमेंट का प्रोसीजर कैसे रन होता है, रिमूवल का प्रोसीजर पार्लियामेंट के थ्रू, एग्जैक्टली उसी तरीके से। Next one, the concept of welfare of the state is found in the collaboration of where. मैंने क्या बोला, कंसेप्ट ऑफ स्टेट के बारे में समझो। स्टेट का कंसेप्ट अगर हम आपसे क्लियर तरीके से अगर पूछे कि स्टेट का कंसेप्ट कहाँ पे दिया गया है, कि, अ, सोसाइटी का कल्याण करना है, दारू बंद करना है, पेंशन देना है, 60 वर्ष से ज़्यादा आप लोगों को काम नहीं करने दे सकते हैं, ये सब कहाँ मेंशन किया गया है? <coughs> तो आप डायरेक्टली बोलते हो मैम किधर, मैम डीपीएसपी में। आप कहाँ बोलते हो मैम क्लियर तरीके से कि मैम डीपीएसपी में, राइट? हाँ, लेकिन ये क्या है, ये आपके इन्फोर्सेबल नहीं है, समझो इस बातों को, ये आपकी लीगली इन्फोर्सेबल नहीं है, मतलब आप इसको लगवा नहीं सकते हो। आप नहीं बोलोगे कि सरकार को जाके आप कोर्ट में केस नहीं कर पाओगे कल जाके कि आपने क्यों नहीं लगाया, ये हमारे डीपीएसपी में मेंशन किया हुआ था, आपने इसको क्यों नहीं लागू करवाया, आप ये जाके बात नहीं बोल सकते हो उस टाइम पीरियड पर, है ना। आगे देखिएगा क्या कह रहा है, the constitution of India provides that three constitution constituent of the Indian parliament, Lok Sabha, Rajya Sabha and what. आपसे जब पूछा जाता है कि आपका कॉन्स्टिट्यूशन जो है ये किस चीज से कंसिस्ट करता है, जब कंसिस्ट की जब बात आती है तो आप बोलते हो तीन से, लोकसभा, राज्यसभा और प्रेसिडेंट। अगर आपसे भाग पूछता है, अगर आपसे पार्ट पूछता है कि पार्ट बताओ, तो कितना बोलते हो? दो, लोकसभा, राज्यसभा। कंसिस्ट पूछा है तो मैम क्या होगा? मैम प्रेसिडेंट होगा। इसमें कंफ्यूजन तो नहीं है? कंफ्यूजन नहीं है इसमें, ठीक है, ये ध्यान रखना। अगला क्या कह रहा है, इनमें से किस एक्ट को जवाहरलाल नेहरू ने चार्टर ऑफ स्लेवरी कह के भी बुलाया था? क्या बोला था कि ये कुछ नहीं है, ये चार्टर ऑफ स्लेवरी है। एनीवन? 1935, 1935, 1935, गुड। 1935 ये एक्ट भी तब लाया गया था जब एम एन रॉय साहब के द्वारा ये डिमांड किया गया था 1934 में कि हमारे पास ना अपना संविधान होना चाहिए, क्योंकि हम भारतीय हैं, हम भारतीयों के पास अपना संविधान होना चाहिए, हम क्यों किसी और के संविधान से रूल हो, हम क्यों किसी और के संविधान के हिसाब से चले, फिर वो अपने अकॉर्डिंगली हमसे काम करवाएँगे। एंड that happen कि व्हेन जवाहरलाल नेहरू ने इस बात को क्या किया था, आगे की तरफ बढ़ाया था, पुट फॉरवर्ड कर दिया था आगे की तरफ, है ना। चलिए ध्यान दीजिएगा, इनमें से कौन सा सही है? नेहरू रिपोर्ट 1928 में आई थी, जिसने बोला था फंडामेंटल राइट के बारे में। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट ने बोला था फंडामेंटल राइट के बारे में, नहीं ऑगस्ट ऑफर ने। अब बताओ, बी। और तुम लोग कॉपी करने वाले लोग, तुम लोग को शर्म तो है नहीं, जिन जिन लोगों ने कॉपी कर रखा है। Rashtriya good, Vivek good, Rimu good. Advocacy mention नहीं किया था फंडामेंटल राइट को, बट दे एडवोकेटेड। यहाँ पे एक शब्द लिखा है, क्या लिखा है? एडवोकेटेड। क्या यहाँ पे इंक्लूजन लिखा है? क्या यहाँ पे इंक्लूडेड लिखा है? नहीं। वकालत करना किसी चीज के बारे में, मतलब कि हाँ ये चीज होना चाहिए, भले मेंशन नहीं किया था, सेनेट वगैरह लाके आया था, ये नहीं मेंशन किया था फंडामेंटल राइट को, but they advocated about it, they told about it कि हाँ फंडामेंटल राइट होनी चाहिए, मौलिक अधिकार जो है ये होने चाहिए, इसके बारे में तो बोला था। नेक्स्ट वन, दो इंडिपेंडेंट स्टेट बने, एक बना इंडिया, एक बना पाकिस्तान। एक तो धर्म के आधार पे बना, एक इंसानियत के आधार पे बना है। किसके थ्रू बना? इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट के वक्त पे। और माउंटबैटन एक्ट जिसे आप बोलते हो, यानी माउंटबैटन प्लान जिसे आप बोलते हो, जिसने पाकिस्तान को मंजूरी दी थी, टिक दिया था कि हाँ क्या पाकिस्तान का जो मुद्दा था ना, पाकिस्तान की प्लान को मंजूरी, इससे पहले तो सारे लोगों ने रिजेक्ट किया था पाकिस्तान को। हम्म, क्योंकि इससे पहले तो सारे लोगों ने रिजेक्ट कर दिया था ना पाकिस्तान को। जी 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 जी, गुड, आगे बढ़िएगा, अगले सवाल पे आते हैं। निम्नलिखित में से किसे अकबर ने दीवान अशरफ की उपाधि प्रदान की थी? सारे युद्ध तो इसी से लड़वाता था, दहेज में लेके आया था इसको। मैंने पता क्या किया, मुझे लगा कि मैंने ऑप्शन में राजा मान सिंह दिया है, तो मैंने सोचा कि लेट्स कंफ्यूज, तुम लोग को मैं कंफ्यूज करूंगी अभी। मैंने यहाँ पे ध्यान ही नहीं दिया ऑप्शन पे कि यहाँ पे ऑप्शन में मैंने मान सिंह दिया ही नहीं है।
मुझे लगा कि यहाँ पे ऑप्शन मान सिंह होगा और मैं बोलूंगी कि दहेज में लेके आए थे, पूरे सारे युद्ध से लड़वाता था, तो तुम लोग झटझट जवाब लगाना शुरू करोगे मान सिंह पर, और फिर मैं तुम लोग को डांटूंगी पकड़ के कि अच्छा गलत किया ना तुम लोगों ने। लेकिन देखा यहाँ पे तो कंफ्यूज होने वाला कोई सीन है ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे तो मान सिंह ही नहीं है ऑप्शन में। तो मैम क्या है मैम? टोडरमल। ये टोडरमल जो है इनके पूरे दरबार का रेवेन्यू सिस्टम, फाइनेंसिंग सिस्टम संभाले हुए रखे थे। ये वही टोडरमल साहब है जो कि नया फाइनेंसिंग को इंट्रोड्यूस किए थे कि कैसे कैसे टैक्स लगाना है, किस पे टैक्स लगाना है, किस पे नहीं लगाना है, ये सारी चीज़ें इन लोग इन्होंने करी थी। ठीक है, ये जनाब पहले किसके दरबार में थे जहाँ से सीख के आए थे रेवेन्यू वाला मामला। चलो आज का आखिरी <laughs> सवाल ये रहा, शिवाजी के प्रशासन में खुफिया और पुलिस इस विभाग में कौन था? फटाफट से याद करो, अष्ट प्रधान थे इनके यहाँ, आठ लोगों की कमेटी थी, उन आठ लोगों में प्रॉपर तरीके से उन्होंने बांट के रखा था पूरे प्रशासन को, जिसको हैंडल करता, संभालते हर एक चीज को। सूरी सूरी कौन बता रहा है? सूरी सूरी सुरनिवास सुरनिवास करके कौन बता रहा है? वेरी गुड, वकनाविस, वकनावाइस क्या बोलते थे? वकनाविस बोलते थे, जो सारे के सारे आपके खुफिया कामों को देखते थे। चलो ये ये पक्का, ये पक्का आखिरी है। अगला क्या कह रहा है कि मराठास में जो आपके क्या होते थे, कारकुन्स होते थे, ये क्या होते थे? पैसे का मामला बाबू भैया, पैसे का मामला, यानी कि जितना भी रेवेन्यू का मामला देखा जाता था वो इनके द्वारा देखा जाता था। बात समझ में आई? गुड गाइस, आपको टेलीग्राम का चैनल है divya tripathi mam Testbook से ज्वाइन कर लीजिएगा। आपको सारी की सारी क्लासेस की डिटेल जो है आपने यहीं पे मिल ली है। अरे तुमको क्या हो गया है? ठीक है, divya tripathi mam Testbook आपका टेलीग्राम का चैनल से ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके अलावा जो सेल है इसका आपका आखिरी दिन है, तो वहां पे आपको कैपिटल लेटर में कोड लगाना है दिव्या का। Done, D I V Y A. Okay guys, तो मिलेंगे आपसे फिर कल सुबह बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ। कल सुबह आपको मिलेंगे स्टैटिक जीके के क्वेश्चंस के साथ, तो कल सुबह हमारे साथ जुड़ना भूलिएगा नहीं, कल सुबह के आठ बजे, ठीक है? ओके चलो, तब तक के लिए bye bye, take care everyone, thank you so much guys for all love and support. Do like, share and subscribe. Bye bye, take care, good night guys, bye bye, take care, thank you, thank you, thank you a lot.